तो आप सभी को राम राम, कैसे आप लोग? तो आप लोगों को तो पता है कि इंडिया के अंदर इतने सारे ऑप्शन अवेलेबल हैं electric scooter को लेके, बहुत सारे ऑप्शन अवेलेबल हैं। सस्ते सस्ता ले लो, महंगे से महंगा लो, बहुत सारे ऑप्शन अवेलेबल हो, अच्छी कंपनी के भी हैं और नई कंपनी के भी हैं। बुरी कंपनी में इसमें इंक्लूड नहीं करा फिलहाल, बुरी कंपनी अभी है मगर उसके बारे में मैं बताऊंगा बाद में, उसकी लिस्ट लिखाऊंगा पूरी मैं कि कौन कौन सी जो कंपनी है जिन्होंने फ्रॉड किया है फिलहाल अभी कस्टमर के साथ। क्योंकि बहुत से ऐसे मेरे पास मेल आई है या मैं कह लूँ इंस्टाग्राम में डीएम आई है, मैंने बहुत की बात की है, तो इसलिए मेरे को पता है कौन कौन सी लिस्ट है अभी। तो खैर वो छोड़ देते हैं, बात करते हैं electric scooter की। तो हम बात कर रहे थे जो ऑप्शन अवेलेबल है बहुत सारे, तो ऐसे हर कोई कन्फ्यूज है कि ले तो ले कौन सा, उनको चाहिए अच्छा भी, अच्छी कंपनी भी, अच्छी फीचर भी और रीजनेबल बजट के अंदर में। तो ऐसे मैं आपके लिए इस वीडियो के अंदर में लेके आऊँ ओकाया का F4, जिसका मैं ओवरव्यू करूँगा कि इसके अंदर कंपनी क्या क्या देती है, प्राइस, स्पेसिफिकेशन, फीचर, रेंज सब बताऊंगा इस वीडियो के अंदर, ताकि आप लोग डिसाइड कर सको कि आपके लिए बेस्ट है, मतलब आपके लिए सूटेबल है या नहीं है। क्योंकि आज की डेट में सबसे ज़रूरी बात ये हो जाती है कि भैया इतना पैसा घुसाएंगे, हमारे काम आना भी तो चाहिए। पता चले बड़े बड़े ख़राब हो गए या एक हफ्ता चलाया ओला की तरह कुछ टूट गया, कुछ आग लग गया, ऐसा होता रहा। तो इसीलिए पहले देख लो क्या क्या मिलता है। और भैया वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको अपने स्क्रीन के ऊपर लाल बटन दिख रहा हो सब्सक्राइब वाला नीचे पे, उसको दबा के उसका कलर चेंज कर देना, ताकि आपको इन फ्यूचर मेरी जितनी भी वीडियोस की नोटिफिकेशन है उसको टाइम टाइम मिलती रहे, क्योंकि मैं डेली बेस पे डालता हूँ और आप लोग डेली बेस पे अपडेट हो। और अगर आपको नहीं देखनी तो भैया जब मन करे आप तब देख लेना। तो बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं वीडियो को।
अगर मैं okaya fast F4 की स्पेसिफिकेशन और फीचर की बात करूं तो इसके अंदर आपको keyless entry, motor lock remote, digital instrument console, reverse और walk assist, fast charging, regenerative braking system, wheel lock, CBS, park mode, central locking, passenger footrest, IoT enable, vehicle tracking, geo fencing, keyless operation, remote enable और डिसेबल, बैटरी स्टेटस, राइड और ट्रिप हिस्ट्री, ब्लूटूथ और जीपीएस कनेक्टिविटी जैसे कई सारे फीचर मिल जाते हैं। और इन सब के साथ इसके अंदर आपको मोबाइल चार्जिंग पोर्ट भी दिया गया है, ताकि आप लोग चलते समय आसानी से अपना मोबाइल चार्ज कर सकते हो। और इसके अलावा इसके अंदर आपको एंगुलर मिरर, फ्लैट फुटबोर्ड और सिंगल फ्लैट सीट मिल जाती है। और अगर मैं कंपटीशन की बात करूँ कि इसका कंपटीशन किस किस से है, तो वो है ओला electric के S1 और S1 Pro से है, टी वी एस आई क्यूब से, एथर फोर फिफ्टी एक्स से, बाउंस इन्फिनिटी ई वन से, हीरो electric scooter से और बजाज के चेतक से, इन सबसे मुकाबला है। इसके अंदर लेग स्पेस काफ़ी अच्छा दिया गया है और मिडिल एरिया में स्टोरेज बुक दिया गया है, जिससे कि आप अपना सामान रख सकते हो। और हैंडल के दोनों तरफ पे हॉर्न बटन दिए गए हैं, जिससे कि आप लोग कभी भी आराम से दबा सकते हो किसी हाथ से। okaya fast F4 के अंदर मेन स्टैंड और साइड स्टैंड दोनों दिया गया है। नॉर्मली जो स्कूटर होता है electric, उनके अंदर ऐसा नहीं मिलता, जैसे कि पहले ओला के अंदर नहीं मिलता था, अब उसने ऐड किया है। इसके अंदर साइड स्टैंड सेंसर भी लगा हुआ है, जिसके कारण अगर स्टैंड लगा होगा तो ये स्टार्ट ही नहीं होगा, चलेगा ही नहीं। इसके अंदर आपको रिमोट कंट्रोल मिलता है, जिसमें लॉक और अनलॉक बटन होता है, जिसको अगर आप लोग दो बार प्रेस करोगे तो स्कूटी स्टार्ट हो जाएगी, मतलब electric scooter.
अगर मैं टायर सस्पेंशन और ब्रेक की बात करूँ Okaya Faast F4 की, तो इसके फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक दिए गए हैं और रियर में स्प्रिंग लोडेड दिए गए हैं। Okaya Faast F4 के अंदर स्टील रिम और ट्यूबलेस टायर दिए गए हैं जो कि बारह इंच के हैं। और Okaya Faast F4 के आगे और पीछे दोनों साइड आपको ड्रम ब्रेक मिलते हैं जो कि एक सौ दस मिलीमीटर के होते हैं। और इसके साथ इसके अंदर आपको सीबीएस मिल जाता है, मतलब कि कॉम्बी ब्रेकिंग सिस्टम, और इसके साथ रीजनरेटिव ब्रेकिंग सिस्टम मिलता है, ऐसा नहीं है। Okaya Faast F4 के अंदर एलईडी हेडलाइट है जो कि बॉडी पर दिए गए हैं। बैक लाइट और इंडिकेटर भी एलईडी लाइट है। इसके इंडिकेटर हैंडल पे दिए गए हैं। नंबर प्लेट के ऊपर एक छोटा एलईडी लाइट दिया गया है। डीआरएल के साथ हज़ार लाइट भी दिए गए हैं इसके अंदर। Okaya Faast F4 के अंदर आपको हाई बीम और लो बीम दोनों का ऑप्शन मिलता है। आप लोग अपने हिसाब से सेट कर सकते हो, आपको जैसे चलाना है। Okaya Faast F4 कई सारे कलर ऑप्शन मिलता है आपको, जैसे कि ग्रे, लाल, हरा, सफ़ेद, पीला और ऑरेंज। अगर मैं Okaya Faast F4 के डिस्प्ले की बात करूँ, क्योंकि ये डिस्प्ले के साथ आती है, तो इस डिस्प्ले के अंदर speedometer, trip meter, odometer, range, battery, status bar और मोड जैसे कई सारी इन्फॉर्मेशन मिलती है। और इसके अंदर आपको इंडिकेटर सिग्नल भी देखने को मिलते हैं कि जब इंडिकेटर मारोगे तो लाइट इसमें जलती है। अगर मैं Okaya Faast F4 के मोटर की बात करूँ तो इसके अंदर आपको 2.5 किलोवाट की मोटर मिल जाती है जो कि BLDC motor होती है। और ये मोटर बहत्तर वोल्ट का पीक पावर जनरेट कर सकती है। और Okaya Faast F4 की जो मोटर है वो वाटर रेजिस्टेंट है, मतलब पानी में जाने में कोई दिक्कत नहीं होगी आपको, मतलब बारिश में चलाने से। ऐसा नहीं कि नदी में उतार, बारिश की बात करूँ मैं। अगर मैं बैटरी की बात करूँ Okaya Faast F4 की, तो इसके अंदर आपको चार पॉइंट चार किलोवाट की लिथियम बैटरी मिल जाती है। <clears throat> और इस स्कूटर के अंदर आपको दो बैटरी पैक मिलती हैं। इसके अंदर से एक बैटरी आपके बूट स्पेस में होती है जो कि पोर्टेबल होती है, वहीं दूसरी बैटरी आपके फुटरेस्ट में होती है जो कि फिक्स्ड होती है, वो हिलती नहीं है, वहीं पड़ी रहेगी, आप निकाल सकते हो उसको। उस फिक्स बैटरी को चार्ज करने के लिए इसके अंदर आपको चार्जिंग पॉइंट मिल जाता है। ऐसा नहीं है कि आप उसी को चार्ज कर सकते हो, दोनों बैटरी को भी चार्ज कर सकते हो बिना निकाले। और इसकी जो बैटरी है चार से पाँच घंटे के अंदर फुल चार्ज हो जाएगी। बूट स्पेस के अंदर प्रोटेक्शन के लिए एमसीबी दी गई है, जिससे कि आप लोग बैटरी निकालते समय एमसीबी को ऑफ कर दो ताकि कोई दिक्कत ना हो इन फ्यूचर। और आगे मिडिल एरिया के अंदर जहाँ फुटरेस्ट होता है वहाँ पे एक हुक दिया हुआ है जिससे कि वहाँ पे आप लोग सामान रख सकते हो। अगर मैं मोड की बात करूँ कि इसके अंदर कितने मोड हैं, तो इसके अंदर आपको टोटल तीन मोड मिलते हैं, इको, सिटी और स्पोर्ट। और उसके साथ इसके अंदर आपको रिवर्स मोड और पार्किंग मोड भी मिल जाता है जो एडिशनल है, मतलब ये मिलता ही मिलता है आप सबके अंदर। अगर मैं रेंज की बात करूँ तो Okaya Faast F4 एक बार फुल चार्ज होने के बाद इको मोड के अंदर एक सौ चालीस से एक सौ साठ किलोमीटर की रेंज दे सकता है। वहीं अगर आपकी राइडिंग कंडीशन काफ़ी अच्छी है, मतलब रोड अच्छी है, टेम्परेचर अच्छा है, बिल्कुल ट्रैफिक नहीं है, तो ये रेंज 200 किलोमीटर तक जा सकती है इको मोड के अंदर। अगर मैं टॉप स्पीड की बात करूँ तो इसकी जो टॉप स्पीड है वो साठ किलोमीटर पर आवर्स की है। ये भी आपकी राइडिंग कंडीशन में डिपेंड करता है। अगर मैं डायमेंशन की बात करूँ Okaya Faast F4 की, तो इसकी चौड़ाई है सात सौ मिलीमीटर की है, लंबाई अट्ठारह सौ पचास मिलीमीटर की है और ऊंचाई एक सौ चालीस मिलीमीटर की है। और इसकी जो लोड कैरिंग कैपेसिटी है वो डेढ़ सौ किलोग्राम की है। अगर मैं Okaya Faast की वारंटी की बात करूँ तो कंपनी अपने चार्जर, मोटर और कंट्रोलर पर तीन साल या तीन हज़ार किलोमीटर की वारंटी दे रही है, मतलब दोनों में से जो पहले आ जाएगी वहाँ वारंटी खत्म हो जाएगी। और अगर मैं बात करूँ मेन मुद्दे की, अब प्राइस की, तो इसकी जो प्राइस है लगभग लगभग नब्बे हज़ार रुपये है। और ये जो प्राइस है हर स्टेट के अंदर अलग होगी और सब्सिडी मिलने के बाद वो ज़्यादा डिफर करेगी एज पर सब्सिडी और as per government taxes and rule.
तो अगर आप लोग अभी कोई सर्च करे थे नया लेने की कि अच्छा हो, अच्छे फीचर हो, अच्छी रेंज हो, अच्छे बजट में आ जाए, तो आप लोग Okaya Faast के F4 को कंसिडर कर सकते हो, क्योंकि ये सारी क्राइटेरिया को फुलफिल करता है, क्योंकि इसके अंदर सबको मिल जाता है आपको, मतलब पूरा वो मिल जाता है, फैमिली पैक एक तरह से ही कह लो, तो कंसिडर कर सकते हैं, ऐसी बात नहीं, बुरा स्कूटर नहीं है। और ओकाया कंपनी काफ़ी अच्छी भी है, कोई काफ़ी रेपुटेड कंपनी है, बैटरी से अब electric scooter पर आ गई है, और इसने काफ़ी सारे स्कूटर भी निकाले, रिसेंटली दो लॉन्च की, एफ टू बी और एफ टू टी, उनके बारे में मैंने वीडियो बना चुका हूँ, अगर आप लोग देखनी तो आप लोग मेरे चैनल पर जा सकते हो। बाकी बात करता था Okaya Faast F4 के बारे में, तो अगर आप लोग लेना तो भैया ले सकते हो, अगर लेते हो या कंसिडर करते हो तो भैया मेरे को जरूर टैग करना किसी प्लेटफॉर्म पे, मैं सब जगह अवेलेबल हूँ। और अगर टैग का ऑप्शन आए तो टैग मारो। बाकी अगर आपके मन में कोई डाउट है, क्वेरी है किसी बाइक को लेके, गाड़ी को लेके, electric scooter को लेके, तो आप लोग मेरे को इंस्टाग्राम वीडियो में पूछ सकते हो, मैं आपकी क्वेरी को हंड्रेड परसेंट सॉल्व करने की पूरी पूरी कोशिश करूँगा। और अगर आप लोग चाहते हो कि उस क्वेरी पे एक डिटेल वीडियो बना दूँ तो ही मेरे को बता सकते हो, मैं अपनी इन्फॉर्मेशन जुटा के आपके लिए डिटेल वीडियो लेके आ जाऊँगा, ताकि आप लोगों को डिटेल इन्फॉर्मेशन मिल जाए एक वीडियो फॉर्मेट के अंदर और एक कम से कम समय के अंदर में। बाकी इस वीडियो से इतना ही गाइस, अगर वीडियो अच्छी लगी, वीडियो लगी तो आपको पता क्या करना है, लाइक शेयर सब्सक्राइब। तो मिलते हैं, बाय बाय, टेक केयर।